बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नर्सरी क्लास। मैं हूं आपकी इंग्लिश की टीचर मिस सदफ और आज है हमारा इंग्लिश का लेसन, जिसके लिए मुझे उम्मीद है कि आप पूरी तैयारी से आए होंगे। टीचर्स एज यू नो कि आज का टॉपिक है राइमिंग वर्ड्स। ये वही कॉन्सेप्ट है जिससे हम प्ले ग्रुप में भी कुछ राइमिंग वर्ड्स सीख चुके हैं और अभी हम अपनी इस लर्निंग को एक्सटेंड कर रहे हैं, यानी आज हम कुछ नए अल्फाज भी सीखेंगे। सो टीचर्स, आज के हमारे जो एक्सपेक्टेड लर्निंग आउटकम्स हैं, लैंग्वेज एंड लिटरेसी के एरिया में से recognize and differentiate between sounds in the environment, recognition of phonemes, phonemic awareness in spoken words. Now why have I integrated these two ELOs? क्योंकि जब हम एनवायरनमेंट में साउंड्स सुनते हैं, यानी जब हम लोगों को बोलते हुए सुनते हैं, बहुत सारी आवाज़ों को रिकग्नाइज की करने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो इसलिए सराउंडिंग्स में जितनी भी आवाज़ें हमारे कानों में पड़ रही होती हैं, जब हम बच्चों को किसी एक ख़ास साउंड की तरफ मुतवज्जो करने के लिए उनकी अटेंशन दिलवाते हैं, उनको बार बार कहते हैं इसको सुनो, गौर से सुनो, इसको गौर से सुनो, तब उनको ज़्यादा पता चलता है कि जो लोग उनके सामने गुफ्तशनीद कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, उनमें से ये वाली आवाज़ किस किस लफ्ज़ में सुनाई दे रही है। टीचर्स प्लीज़ रिमेंबर, लिसनिंग की स्किल और हियरिंग का जो आपका स्किल है, they are two different things. हम बच्चों की स्किल में लिसनिंग और स्पीकिंग के लिए हियरिंग का वर्ड इस्तेमाल नहीं करते। हियर का मतलब है कि आपके कानों को अल्लाह ताला ने एक सुनने की सलाहियत दी है और आसपास माहौल में जो भी आवाज़ें आ रही हैं, जैसे अगर आप क्लासरूम में पढ़ा रहे हैं तो पंखे की आवाज़, बाहर कोई गुजरा है तो गाड़ी के हॉर्न की आवाज़, ये तमाम आवाज़ें हियरिंग के सेंस में आपके जहन में आ रही हैं, लेकिन उस पर बच्चों का या आपका फोकस नहीं है। लिसनिंग का वर्ड जो है या लिसनिंग का टर्म हम तब यूज़ करते हैं जब हम किसी को ख़ास तौर पे किसी एक आवाज़ की तरफ मुतवज्जह करा रहे होते हैं, या इसे कहते हैं ना लिसन टू मी, मेरी बात सुनो, ठीक है। इसलिए हम लिसनिंग की स्किल को जब यूटिलाइज़ करते हैं तो कोशिश करते हैं कि उसी आवाज़ से मिलती जुलती बातों का हम ज़्यादा से ज़्यादा जिक्र करें ताकि आवाज़ की पहचान हो। तो आइए बच्चे, राइमिंग वर्ड्स का कॉन्सेप्ट हमने पहले भी सीखा था। आज हमारे पास कौन से नए राइमिंग वर्ड्स हैं, आज हम इस पिक्चर को देख के बताएंगे कि ये क्या चीज़ है। ये वही पिन है जो आपके ड्रेस पे लगाती है मामा, pin. So the next word that rhymes with pin is tin. शाबाश, पिन, टिन। Now rhyming words की क्या पहचान थी बच्चों कि वर्ड की जो आखिरी साउंड है वो सिमिलर है, पिन, टिन। इसका मतलब है ये कौन सी साउंड है, ये इन साउंड के वर्ड्स हैं, यानी ये एंड में इन साउंड आती है। Let's see what do we have next. Now the another word is kin.
K, in, kin. किन का मतलब होता है आपके ब्लड रिलेशंस, यानी आपके बहन भाई और आपके immediate blood relations, family members, इसको कहते हैं kin. So another repetition, pin, tin, kin. Very good. So teachers, what are rhyming words? Let's revise once again. Rhyming words are words that end with the same sound. For example, pin and tin are rhyming words. Teachers, by the time these children are going to go to grade 1, तो ये rhyming words की एक और extended भी, extension भी सीखेंगे, लेकिन अभी इस एज और स्टेज पे बिल्कुल जो words similarly sound करते हैं और स्पेल करते हैं, क्योंकि हम इनको ग्रेजुअली रीडिंग की तरफ लेके आ रहे हैं with the help of phonics, यानी साउंड्स। इस वजह से पिन, टिन, बिन, फिन के जो वर्ड्स हैं उनके एंड में सेम साउंड आने चाहिए जो कि सेम लेटर्स रिप्रेजेंट करे हों। So today's topic is rhyming words and we are going to focus on our listening and speaking. यानी बच्चों आज आपने ज़रा गौर गौर से सुनना है और बताना है। So let's begin once again. Pin, the last sound is same. So that means when you change the first letter or sound, it becomes a new word. What is the next word? Fin. ये जो मछली का छोटा सा जो होता है विंग होता है, इसको फिन कहते हैं क्योंकि इसकी मदद से मछली तैरती है। फिन। एंड जब आप गेम खेल के एक ट्रॉफी या कोई सा भी मेडल जीतते हैं तो उसके लिए वर्ड यूज होता है विन, व in. Then this is a bin. शाबाश, वेरी गुड। ब इन, बिन। Now teachers, आपकी बुक के पेज के ऊपर यही तस्वीर दी गई हैं, यही वोकैबुलरी वर्ड्स दिए गए हैं। These are just a few words, but you can also add more words to these. आपने कोशिश करनी है कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा इन वर्ड्स को पुकारें। अगर डिफरेंट ऐसे वर्ड्स भी वो बनाते हैं जिनका कोई मीनिंग नहीं है, at least they are able to connect through the sound. और हमने phonemic अवेयरनेस से ही उनको अटैच करना है। याद रखिए, जब हम साउंड की मदद से पढ़ाते हैं तो उनके लिए लिखना आसान हो जाता है। इसलिए बच्चे इस उम्र में जितना अच्छा सुनेंगे इवेंचुअली उतना अच्छा लिखेंगे। लिखने के लिए उनकी हाथों की स्किल को भी डेवलप होना है, कानों की स्किल, सुनने की स्किल उनकी बहुत अरसा पहले की डेवलप हो चुकी है, ये मैं आपको वक्तन वक्तन बताती हूँ। इसलिए इस स्किल का भरपूर फ़ायदा उठा के इस स्किल के तैयार होने तक आपने बच्चों के तमाम साउंड्स और लेटर्स को स्ट्रेंथन करना है। और इसके लिए आपको साइट की भी हेल्प मिलती है, यानी बच्चों से आप जब दिख-, दिखाते हैं उनको चीज़ें तो भी आपको उससे एड ऑन मिलता है। तो ग्रुप Activity क्या है टीचर्स, आपने बच्चों से कहना है कि कोई बास्केट ले लें और उसमें अपने आसपास में मौजूद छोटी-छोटी ऐसी ऑब्जेक्ट्स जो कि इन साउंड से एंड करते हो उनको ऐड करना है। अगर आपने कोई प्ले ग्रुप से भी साउंड या कॉन्सेप्ट लेना है जिसको आप रिपीट करवा सकते हैं, तो that is totally up to you.
So make sure that they are tracing the letters, but ये जो letter की tracing है, this is not for them to, uh, learn the spellings. This is just for them to understand that words carry meaning and these are rhyming words. So please continue with the class task. It says pin, fin, win and bin. और टीचर्स आप और वर्ड्स भी ऐड कर सकती हैं, स्पेशली जब आप इनको बोर्ड पे बना रही होंगी राइटिंग के लिए। There is an extra practice worksheet attached in the description box. Because we are working on the recognition of phonemic awareness, इसलिए कोशिश करें आप कि बच्चों को जितना ज़्यादा सुनने की आदत डलेगी इस आवाज़ को, उतना ही अच्छा वो उसको पहचान सकेंगे। आपके लिए एक आर्ट कॉर्नर की Activity है जिसमें टीचर ने कुछ टिन्स जो हैं, जो छोटे प्लास्टिक टिन मिलते हैं या मेटल टिन मिलते हैं, उनकी मदद से कुछ आर्ट क्राफ्ट बना के आप अपने टेबल पे रख सकते हैं और उसमें आप अपनी स्टेशनरी रख सकते हैं। So teachers, once this, uh, activity is done, please engage them with the artwork. Do not forget them to give the worksheet and bring it back to school for the display. Take care and Allah Hafiz.